हाई एवरिवन आपका शब्यास ब्यूटी वर्ल में स्वागत है आज मैं आपके सामने हनी वैक्स लेकर आई हूँ इसमें लेमन सॉल्ट वॉटर और शुगर की जरूरत होती है आई यह शुरू करते हैं अब एक बाउल में शुगर और पानी को डालना है एक्चुली इसमें पहले से पानी इसलिए है क्योंकि मैंने पहले ही डाला था उस मेजर्मेंट पर लेकिन मैंने उसकी शूटिंग नहीं कर पाई और मेरी वीडियो रिकॉर्ड नहीं हुई इसलिए मैंने उसका डबल रेश्यो ले लिया है तो मैरे उसी रेश्यो पे गंटिनु रहिएगा तक इसका कलर नीचे जो जाता है अब इसमें हम सिट्रिक एसिट को एड़ करेंगे इसको लेमन सॉल्ट भी खेता है अगर आपके पास यह नहीं है तो आप नीबू के रज को भी यूज कर सकते हैं इसमें एट लीस्ट आदे से जादा नीबू का जूस पढ़ेगा अब देखिए इसका धीरे-धीरे कलर चेंज होने लगेगा और इसको आप कंटिनुसली चलाते रहें नहीं तो यह जल जाएगी चीनी अब हमारा वैक्स पूरा तयार हो गया है हमें जैसे डाक कलर चाहिए था वह हमको मिल गया है अब हमने गैस को आफ कर दिया है और इसको हम थोड़ी दिर तर चलाते रहेंगे उतार के ताकि अगल बगल की चीनी से जाधा जलेना जब आपका वैक्स पूरा ठंडा होने लगे तो आप इसको ट्रांसफर कर लें किसी एर टाइट कंटेनर में या जिसमें आप स्टोर करना चाहते हैं इसको यूज करने से पहले आप इसका टंपरेचर ज़रूर जएक कर लें ने तो कभी-कभी आपके हाथ को जनने की भी मुनाव बता सकती है देखे वैक्स कितनी असानी से स्प्रेड हो रहा है अगर आप मेरे इसी मेजरमेंट पर बनाएंगे तो आपका वैक्स एक्तम सही उत्रेगा और आप इसको लंबे टाइम के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं मैं आप बहुत उम्मीद से आपके लिए वीडियोज लाती हूँ अगर आपको मेरा चैनल पसंद आता है तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें थैंक्यू वहें मच्च